नमस्कार, मेरा नाम वर्षा जोहान है और मैं डॉक्टर राम मनुहर लोईया आयूर विज्ञान संस्थान से हूँ और आज मैं आप सभी को कफ एटिकेट्स के बारे में बताऊंगी कफ एटिकेट्स यानी हमें किस प्रकार छीकना है और किस प्रकार हमें खासते समय किन बातों का ध्यान रखना है किसी भी प्रकार का कफ या स्नीजिंग करते समय हम किन किन चीजों का इस्तमाल कर सकते हैं हमें रुमाल या टिशू का इस्तमाल करना है जादा अगर हमें खासी या कफ आ रहा है तो हम मास्क का इस्तमाल भी कर सकते हैं अगर हमारे पास मास्क एवेलेबल नहीं है या हमारे पास रुमाल या टिशू पेपर नहीं है और हम पब्लिक पर हैं तो उस case में हम हमारी बाजू का या एल्बो का इस्तमाल कर सकते हैं हमें अपने मूँ को कुछ इस प्रकार कवर करना है जिससे कि हमारी नाक और हमारा मूँ दोनों ही ढका हुआ हो और हमारे मूँ से निकलने वाले जो भी droplets हैं जो भी किटानू हैं वह सब हमारी बाजूक तक ही रहें वह और लोगों को संक्रमित ना करें एक और बहुत ही महत्पून जानकारी अगर आपके घर में कोई भी मरीज है जिसको सांस लेने में दिक्कत या सांस की किसी भी प्रकार की बिमारी है उनको हमें specially एक अलग मास्क देना है हमें जो जितने भी family members है उनको तो मास्क का प्रयोग करना ही करना है बहुत जरूरी है बहुत महत्पून है कि अगर जो मरीज है हमारा हमारे घर में हम उसको मास्क दें जिससे की patient भी बचे रहें और जो हमारे घर परिवार के लोग है या जो हमारे आजपास के लोग है वहे भी संक्रमठ से बचे रहें इस प्रकार हमें कफ एटिकेट्स करने है और कफ एटिकेट्स का ध्यान रखना है मैं आशा करती ह Pil práya को कफ एटिकेट्स के बारे में समझ में आया होगा और आप सब पब्लिक प्लेसिस पे अपने घर में कफ एटिकेट्स का प्रयोग करेंगे धन्यवाद